वायगुरु जी का खाल सा वायगुरु जी की पतेहज रसी बंदा सिंग बहादर जी दी कहाणी नू सुनागे बंदा सिंग बहादर दा जनम 1670 विच राजोरी जम्मु कश्मीर विच एंग परामन परिवार विच होया सी उस दा पूरा नाम लशमन दास सी ओ बच्वन तो ही बड़ा नीर पामा वाला ते अंखीला सी उसने अपनी जिन्दगी विच बहुत दुप्ते खिसान एक दिन उसनी जिन्दगी बदल गई जदो उसनी मा अते बच्च्यानू मार दिता गया इस कटना ने उसने दिल विच बदला लेंडी अग पर दिती बच्वन विच ही उसने तार्विक राह ते चलन भी काफी कोशिश की थी अते कई साल ताको तपस्या करदा रहा इस दौरान उसनी मुलकता अते जजबात अजेवी बरकरार सान एक देन उसनी मुलकात स्री गुरु गोगिन सिंग जी नाल होई जिना ने उसनू सिक्त तरम ने मात पे चाण लई परे रहा गुरुची ने उसनू एक नमेना बंदा सिंग बहादर नाल नवाजया अते ओना दे सकती अगवाई करन लें त्यार किता गुरुची दे अशीरवाद नाल बंदा सिंग ने पंजाब दी तर्थी उत्दे मुगल शास का विरुट जांग शुरू कर दिती दिती उसने कई लडाया विच आपनी बहादरी ना परदर्शन कीता हदे कई जंगा मुगल पॉँचानू मात दिती उसने सिरहिंदे नवाब बजीर आनू मात दिती जिसमें गुरुखोविन सिंग दे बच्यां दी पेरे मिनाल हत्या की पीसी सिरहिंदी जांग बहाद प्यानक सी इस जांग मिच बंदा सिंग बहादर ने अपने सिपाहियानू होसला दिता आते उनानू केहा की असी साच नहीं लाड़ रहे हां अती साच नहीं हमेशा जिपूली है तरम दी राखी करनी साड़ा फरस है तोस्तियां ए गल्ला सिपाहियां दे दिला विच जजबा पैला करन नहीं काफिसान आखितार बंदा सिंग बहादर ने सर्हिन कुझित लिया अते वजीर खानू माल के अपने को भी पेज़ती दा बग्दा लिया इस जांक तो बार बुर लोका मेच बहुत मश्बूर हो गया अते उनादा अगमनी नेरो बढ़ गया लोग उसनु साच अते तरम दा परचात मन नन लगबए बंदा सिंग ने अपनी अजो की अनक नाल नमा इतिहास लिख्या अते लोका नू सिखाया की कदेवी अन्यादे सामने नमन नहीं करना चाहिदा अखेर उच बंदा सिंग बहादर नू पाण ल्या गया अते दिल में ल्यादा गया मोगर शास्तका ने उसनु बेहत तकलीप मा दितिया पर उसने कदेवी अपनी अनक नहीं गवाई अपने आखरी साह ताक फोस ने अपने तरम ते मस्तूपी ना तिक्या रैन विप्रेण ना दिति एक कहाणी बंदा सिंग बहादर नी सच्चाई अनक नते बहादरी दा प्रती थे प्यारी साथ संगत जी जै साधे कोई नो पढ़ दे जा बोल दे कुछ गंती मोई होगे ता असी खेमा दे जा चखा फोल दी इस सरा दे सार्मेक अते चंगे किस्ति सुणने अनता साधे चैनल नू सबस्क्राइब जरूर करूजी अते विडियो नू लाइप मी जरूर करूजी तन्वाद जी